hello friends, इस टाइप की sleeves बनाने के लिए पहले हमें एक बुकरम का पीस लेना है। बुकरम के पीस की लेंथ मैंने यहाँ रखी है फोर इंच और इधर से भी फोर इंच का मैंने एक स्क्वायर पीस है, लेकिन नीचे से मेरा कट है क्योंकि ये बचा हुआ बुकरम का पीस है, क्योंकि नीचे से हमें गोलाई शेप लेनी है इसलिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ से मुझे वन बाई यहाँ पर वन इंच पे मुझे एक निशान लगाना है और नीचे से मुझे टू पॉइंट फाइव इंच पे एक निशान लगा लेना है और इन दोनों निशान को मिलाते हुए मैं एक रेक्टेंगल बॉक्स बना लूँगी। ये देखिए, इस तरीके से मैंने ये एक बॉक्स बना लिया है और बॉक्स बनाने के बाद मैं इसके अंदर से इस तरीके से गोलाई देते हुए मैं यहाँ पर एक निशान कर लूँगी और इसे दूर दूर से गोलाई के पास पास से हाफ इंच का गैप रखते हुए मैं इस तरीके से एक बाहर की तरफ एक गोलाई और ले लूँगी। अब जहाँ जहाँ मैंने ये गोलाई ली है उस पीस को मैं यहाँ से कट कर लूँगी। देखिए, मैंने पहले बाहर वाले गोलाई को कट कर लिया है, उसके बाद मैं ये अंदर वाली गोलाई को भी कट कर लिया है। ये इस तरीके से देखिए हमारा ये बुकरम का पीस कट करके तैयार है। अब हमें इसी साइज़ के कोई फैब्रिक लेना है, इस बुकरम के साइज़ से थोड़ा बड़ा लेना है। इसको इस तरीके से सेट करना है और बुकरम के ऊपर हमें इसको स्टिच कर देना है। ये जिस तरीके से मैं इसको स्टिच कर रही हूँ बस आप उस तरीके से इसको स्टिच कर दीजिए। ये इस तरीके से घुमाते हुए पूरा सेट करते हुए हम इस, अगर आपसे सेट ना हो तो आप इसको पिनअप भी कर सकते हो। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर इसको ये स्टिच कर रही हूँ। ये मेरा स्टिच हो चुका है, यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अब हमें फैब्रिक को half half inch extra cut करते हुए मैं फैब्रिक को गोलाई में कट कर लूँगी। कट करने के बाद इस फैब्रिक को मैं यहाँ से इसको बुकरम के ऊपर फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी। यहाँ से इस तरीके से, जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ बस आप उस तरीके से फैब्रिक को घुमाते जाइए और पूरा इसको कट कर लीजिए। ये यहाँ पर ये बुकरम पे मैंने इसको स्टिच कर लिया है, फैब्रिक को अंदर की साइड डालते हुए इसको फोल्ड कर लिया है। अब इसको मैं यहाँ से बीच में से इसको कट लगा के निशान लगा लूँगी जिससे हमारा कट पता लग जाए। इसी तरह मैंने sleeves लिए, sleeves में भी मैं यहाँ पर कट करके बीच में सेंटर में एक निशान लगा लूँगी और सेंटर में सेंटर मिलाते हुए इस पार्ट को यहाँ रखूँगी और यहाँ पर गोलाई में मैं अंदर की साइड से इसको स्टिच कर लूँगी। हमें इसको बुकरम पे स्टिच नहीं करना है, ओनली फैब्रिक पे स्टिच करना है। आप यहाँ पिन की हेल्प से इसको सेट भी कर सकते हो जिससे हमारा ये थोड़ा सा उधर उधर ना हो। देखिए मैंने इसको यहाँ से ये फैब्रिक पे स्टिच कर लिया है, बुकरम पे स्टिच नहीं किया है। अब स्टिच से हमें थोड़ा गैप रखते हुए मैं यहाँ पर ये गोलाई में इसको कट कर लूँगी।
हमें इसमें स्टिच को कट नहीं करना है और छोटे छोटे पीस पे कट लगाते हुए मैं यहाँ पर ये इसको गोलाई को सेट कर लूँगी। अब इसको हमें इस पीस को अंदर की तरफ फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पर दो स्टिच कर लूँगी। एक स्टिच यहाँ पर कॉर्नर में और एक स्टिच थोड़ा सा बुकरम से दूर, जो दूर की तरफ करूँगी वहाँ पे मुझे तुरपाई करनी है, इसलिए आप बड़ी स्टिच भी कर सकते हो जिससे खोलने के लिए आसानी हो। जो मैं यहाँ पर स्टिच कर रही हूँ यहाँ पर मुझे तुरपाई करनी है, तो अगर आप तुरपाई नहीं करना चाहते तो आप यहाँ पर स्टिच भी कर सकते हो। ये देखिए मैंने यहाँ पर ये एक स्टिच यहाँ कर ली है और उसके बाद एक स्टिच मुझे बिल्कुल यहाँ कॉर्नर में स्टिच कर लेना है, जिससे हमारे कॉर्नर से ये पूरा सेट हो जाए और यहाँ पे फिनिशिंग अच्छी आ जाए। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पर स्टिच करते हुए मैं यहाँ पर ये गोलाई में इसको स्टिच कर लिया। अब हमें इसमें स्टेप लगानी है। स्टेप के इसका जो मेज़रमेंट है ये थ्री बाई यहाँ से थ्री इंच का है और यहाँ से ये एटीन इंच की है। ऐसी हमें दो स्ट्रिप चाहिए। ये अभी एक स्ट्रिप ली है मैंने। इस स्ट्रिप को हमें यहाँ पर सीधा साइड रखना है, ये सीधा साइड है, और यहाँ से हमें sleeves को लेना है, sleeves को भी यहाँ से सीधा साइड रखना है। इस एक कॉर्नर से लेके जहाँ पर हमने गोलाई में बुकरूम लगाया था बस वहाँ तक हमें इसको स्टिच कर लेना है। हाफ साइड स्टिच करेंगे और जो दूसरी स्टिच होएगी हाफ साइड हम दूसरी स्टिच करेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ तक स्टिच किया है। इसी तरह ये दूसरे पार्ट में यहाँ पर भी हमें इसको यहाँ रखना है और इसको इस तरफ कॉर्नर से यहाँ से स्टार्ट करना है और गोलाई में जहाँ हमने बुकरूम लगाया था वहाँ तक हमें इसको स्टिच कर लेना है। ये स्टिच कर लिया। ये दोनों तरफ देखिए हमारे स्टेप बन गए यहाँ से बांधने के लिए, नोट करने के लिए। अब इसको हम यहाँ से इसको स्टिच करेंगे। इसको स्टिच करने के लिए पहले हम मैं यहाँ पर इस तरीके से, जिस तरीके से मैं अभी आपको दिखाऊंगी बस आप उसी तरीके से इसको स्टिच कर लीजिए। देखिए यहाँ से इसको मैं इस तरीके से स्टिच करूँगी। बस थोड़ा सा स्टिच करना है क्योंकि हमें यहाँ से इसको वापस से सीधा करना है। ये देखिए इस शेप में हमें इसको कट कर लेना है और सॉरी स्टिच कर लेना है और इसको हम यहाँ से पिन की हेल्प से इसको इसके कॉर्नर्स को निकालते हुए इसको हम सेट कर लेंगे। ये देखिए हमारे यहाँ पे कुछ इस तरीके से शेप आएगी। बस हमें इतना सा सीधा करके और इसी तरह हमें दूसरी साइड भी इसको सेट कर लेना है। अब देखिए इस sleeves को हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इस तरफ एक तरफ और फोल्ड करते हुए मैं यहाँ पर इसको स्टिच कर लूँगी। देखिए इस तरीके से जहाँ से मैंने इसको फोल्ड किया, फोल्ड करने के बाद जहाँ तक हमने बुकरूम लगाया था बस उस बुकरूम को वहाँ तक पहले स्टिच करेंगे और स्टिच करते हुए हम इसको पूरा नीचे तक लेके जाएंगे। ये देखिए आपको वीडियो में बस दिख रहा होगा, बस उसी तरह हमें इसको यहाँ से पूरे में इसको स्टिच कर लेना है। और वहाँ से हमने कॉर्नर में इसको सीधा कर लिया था तो ये बिल्कुल सेट हो चुका है और हमारी स्टेप बन के यहाँ से रेडी है। ये पूरा मैं यहाँ पर स्टिच कर लूँगी।
और इसको फोल्ड करते हुए जो हमारी शेप दी थी उस शेप तक हम इसको स्टिच कर लेंगे। ये देखिए हमारा यहाँ पर ये स्टिच हो चुका है। इसी तरह मैं दूसरी तरफ भी स्टिच कर लूँगी और दोनों तरफ बन के हमारा ये स्टिच रेडी है। यहाँ पर इस स्टेप में इसको नोट कर लूँगी, इसका नोट बांध के देखिए ये हमारा कुछ इस तरीके से दिखेगा। बस इसको हम अच्छे से नोट को सेट कर लेंगे और यहाँ से इसको साइड में से इसको बराबर रखते हुए हम नोट को इस तरीके से सेट कर लेंगे। देखिए हमारा बन के रेडी है। कितना सुंदर डिज़ाइन लग रहा है। आप सेम टू सेम ऐसा सूट में sleeves में और प्लाजो में मैचिंग करके आप ये डिज़ाइन बना सकते हो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। Thank you for watching.